हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है FLAVOURS TUBE में। तो आज हम आए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, और आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग sweet हम बनाएंगे। तो हरे मटर या Green Peas, उसकी बर्फ़ी हम बनाएंगे। तो बहुत ही tasty, delicious और इंटरेस्टिंग ये रेसिपी होगी। तो चलिए इसे बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम हरे मटर हम ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से सबसे पहले हम धो लेंगे और फिर हमें इसे पीसना है। तो इसे हम एक मिक्सर जार में हम डालकर इसे अच्छी तरह से इसे पीस लेंगे और इसका एक दरदरा सा पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो एकदम फाइन हमें इसे नहीं ग्राइंड करना है, दरदरा सा हमें इसका एक पेस्ट जैसा कंसिस्टेंसी का हमें चाहिए। तो इसे अच्छी तरह से दरदरा ग्राइंड करने के बाद अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो दोस्तों, अब हम इस हरे मटर के दरदरे पेस्ट को Oil में फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हम एक फ्राइंग पैन में Oil या Ghee वो हम ले लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे फ्लेवरिंग के लिए दो से तीन छोटी इलायची और इसे क्रैकल होने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे जो हरे मटर का दरदरा पेस्ट हमने ग्राइंड किया है वो हम इसमें डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से सात से दस मिनट हम इसे फ्राई करेंगे, कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए, ताकि इसका कच्चा टेस्ट चला जाए। तो थोड़ी देर, लगभग पाँच से छः मिनट हरे मटर के पेस्ट को फ्राई करने के बाद हम, हम इसमें थोड़ी सी Sooji हम डालेंगे। तो Sooji से इस बर्फ़ी को थोड़ा सा बॉडी प्रोवाइड होता है, थोड़ा सा स्ट्रक्चर, थोड़ा सा शेप देने के लिए हम इसमें थोड़ी सी Sooji डालेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी Sooji। और Sooji डालने के बाद फिर से और छः से सात मिनट हम इसे फ्राई करेंगे। तो हरे मटर का जो पेस्ट है और Sooji वो अच्छी तरह से एक साथ आ जाना चाहिए और दोनों चीज़ें यूनिफॉर्मली फ्राई हो जानी चाहिए। तो फिर से छः से सात मिनट हम इसे फ्राई करेंगे। तो हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे चॉप करके, काजू और बादाम, और इन्हें भी साथ-साथ हम फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें दूध डालेंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। और दूध डालने के बाद इसे हम फिर से स्टर करते हुए दूध के रिड्यूस होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसमें भी चार से पाँच मिनट लगेंगी। तो दूध इसमें अच्छी तरह से रिड्यूस होकर इसे एक रिच टेक्सचर प्रोवाइड करेगा, थोड़ा सा ये गाढ़ा भी हो जाएगा हमारा जो बर्फ़ी का मिक्सचर, और इससे एक बहुत ही अच्छा मिल्की रिच, रिच टेस्ट आएगा। तो दूध के रिड्यूस होने तक हमें इसे कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए हम इसे फ्राई करेंगे।
तो एकदम आखिर के जो सात से दस मिनट का फ़ेज़ है, उस फ़ेज़ में हम इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी आप हमेशा किसी भी sweet प्रिपरेशन में एकदम आखिर का जो दस से पंद्रह मिनट का फ़ेज़ है उसी में हम डालते हैं। तो इसमें हम चीनी डाल लेंगे और चीनी डालने के बाद फिर से हम इसे इसमें मिलाते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। तो जब चीनी इसमें मेल्ट होगी तो ये जितनी भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं, जो हलवे का या बर्फ़ी का जो टेक्सचर है वो बहुत ही स्टिकी हो जाएगा क्योंकि चीनी मेल्ट होगा और एक बहुत ही अच्छा beautiful green colour, shiny green colour इसमें आएगा। तो फिर से चीनी डालने के बाद सात से दस मिनट तक हम इसे कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए फ्राई करेंगे और फिर हमारा ये जो बर्फ़ी का जो मिक्सचर है वो तैयार हो जाएगा। तो ये hare matar ka halwa बन जाएगा और अगर हम इसे सेट कर लेंगे तो ये बर्फ़ी बन जाएगा। तो दस से सात से दस मिनट हम इसे फिर से फ्राई करेंगे। तो दोस्तों, हमारा जो हरे मटर का जो बर्फ़ी है उसका मिक्सचर एकदम तैयार है। तो अब हम इसे गैस पर से उतार लेंगे और इसे एक ट्रे के ऊपर हम इसे स्प्रेड कर लेंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे। तो आप इसे एक स्पैचुला की मदद से आप इसे ऊपर से टैप करके इसे आप इवनली यूनिफॉर्मली आप इसे स्प्रेड कर लें। और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, लगभग पाँच से सात मिनट इसमें लगेंगे या दस मिनट, लेकिन एकदम इसे ठंडा ना करें, थोड़ा सा ये गर्म रहना चाहिए। उस वक्त हम इसे अपने मनपसंद शेप्स में हम इसे काट लेंगे। तो इसके बाद इन पीसेस को आप स्टोर कर सकते हैं और इसे आप तुरंत ही एंजॉय कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे रेफ्रिजरेट करके भी आप इसे बाद में एकदम चिल्ड भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा जो hare matar ki barfi है वो एकदम बनकर तैयार हो गया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो रेसिपी है वो ज़रूर पसंद आई होगी और इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल FLAVOURS TUBE को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक्स, अपने सजेशंस नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। तो हम फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।